मरणहार देह से कौन छुड़ाएगा? परमेश्वर हमको छुड़ाने वाले हैं। इस शरीर में रहते हुए भी पवित्र आत्मा इस शरीर में कार्य करेगा। मैंने बोला शरीर एक न्यूट्रल चीज है, शैतान को दे देंगे बिगाड़ के रख देगा, हमारा द्वारा दूसरों को भी बिगाड़ेगा। पवित्र आत्मा को देंगे, यही शरीर मरणहार है, अभी नाशवान है, लेकिन इसमें से जीवन जल की नदियाँ बाहर निकलेगी। आपके द्वारा दूसरे लोग जीवन पाएँगे, यही शरीर से ही होगी। इस दुनिया में जितने भी बड़े बड़े सेवक लोग हैं, इस शरीर में रहते हुए सेवा कर पाएँगे। कितना भी महान है, कितना भी नव वरदान है, शरीर से बाहर चला जाएँगे, उसके बाद उनका कुछ सेवा नहीं हो पाएगा। इस शरीर में रहना है। यीशु मसीह का शरीर कैसा था हम पढ़ रहे थे, अभी आगे बढ़ना लूका चौबीस में और क्या बोल रहे हैं, छू के देखो मांस और हड्डी है। आगे
यह कहकर उसने उन्हें अपने हाथ पाँव दिखाए।
हम्म हाथ पाँव दिखाया। हम्म
जब आनंद के मारे उनको प्रतीति न हुई और वे आश्चर्य करते थे, तो उसने उनसे पूछा,
न हुई। हम्म आश्चर्य करते थे। हम्म उसने उनसे पूछा,
क्या यहाँ तुम्हारे पास कुछ भोजन है?
भोजन है? हम्म उन
उन्होंने उसे भुनी हुई मछली का टुकड़ा दिया।
टुकड़ा दिया। हम्म
उसने लेकर उस, उनके सामने खाया।
हम्म
फिर उसने उनसे कहा, ये मेरी वे बातें हैं जो मैंने तुम्हारे साथ करते हुए तुमसे कही थी।
हम्म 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 कही थी, ठीक है। काफी बातें उसने कहा। बोलते हैं अभी दूसरी तीसरी सीक्रेट है, आत्मिक शरीर महिमा में शरीर में खाना खा सकते हो, हाँ मछली खा सकते हैं, क्या खा सकते हैं? हाँ, ये सब यीशु मसीह उनको प्रमाणित करने के लिए ये लोग भूत समझ रहे थे, अरे केवल आत्मा है क्या? नहीं, शरीर है। और देखो आत्मिक शरीर में भूखा नहीं होंगी, प्यासा नहीं होंगी, लेकिन आनंद के लिए खाते हैं मालूम है, यहाँ जिंदा रहने के लिए खाते हैं, वहाँ तो प्लशर है। यीशु मसीह उनको प्रमाणित कर रहे हैं, मैं एक श- आत्मिक शरीर में आया हूँ, महिमामय शरीर में आया हूँ। आज हम उसके बारे में क्यों मनन करना, क्यों मालूम है हमारा भी उसके जैसे शरीर, वही फिलिप्पियों तीन में बोल रहे, उसकी महिमा में देह का अनुकूल बना देगा। हमारा शरीर उसके समान बनने वाले हैं, उसके समान हम भी महिमा में शरीर पाने वाले हैं, जिसमें मांस भी रहेगा लेकिन अविनाश मांस रहेगा, हड्डी रहेगा, अविनाश, अमरता।
पतरस लिख रहे हमारे लिए ऐसे मिरास है, निर्मल, निर्दोष, निष्कलंक, अविनाश, कभी न मुरझाने वाले। पतरस में लिख रहे हैं, स्वर्ग में रखा हुआ है, हमारे लिए एक शरीर रखा हुआ, हमारे लिए घर रखा हुआ, ये सब महिमा में आशा है मेरे बच्चा लोग। केवल यीशु मसीह के पास केवल थोड़ा बहुत कुछ चंगाई हो गए, पैसे मिल गए, वो तो मिलेगा, लेकिन आपको पाना चाहिए अनंत जीवन, ये महिमा में शरीर। जब यीशु जी आएँगे ये सारे चीज रह जाएगा यहीं पर, मालूम है सब छोड़ के जाना, लेकिन हम महिमा में देह के साथ उसके साथ हम चले जाएँगे।